आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो इस वाले किरिया को बोलते हैं बिटा हम लोग विद्युत धारा का रासायनिक परभाव विद्युत धारा का रासायनिक परभाव से हम लोग इसको चीज को समझ सकते हैं रासायनिक परभाव अगर मैं इसके अंदर बात करूं बिटा तो यहाँ पर क्या होता है सबसे में जो चीज होता है जो कि हमारे पास में एक्वारेजियम जो होता है एक्वारेजियम जिसको हम लोग क्या बोलते हैं या फिर हम लोग इसको बोलते हैं पेटा अमलराज क्या बोलते हैं अमल राज कहते हैं इस अमल राज या फिर हम लोग इसको कहते हैं नाइट्रो हाइट्रो क्लोरिक अमल या फिर हम लोग इसको बोलते हैं नाइट्रो हाइट्रो क्लोरिक अमल हाइट्रो क्लोरिक अमल भी इसको कहा जाता है ठीक है बेटा यहाँ पर क्या होता है यह कई अमलों का मिश्रण होता है यह कई अमलों का मिश्रण होता है या फिर मैं आपको यह चीज़ बोदू कि यह जो अमलराज है यह एक्वारेजिया नाइट्रो आइट्रो क्लोरिक अमलों का मिश्रण होता है अमलों का मिश्रण होता इसलिए इसको बेटा अमल राज भी कहा जाता है ठीक है यह अत्यंद्र संशारक अमल होता है परंतु बना अमल राज जो है यह केसा होता है यह होता है हमारे पास में रंग हीन होता है लेकिन कुछ समय पस्चात केसा हो जाता है बेटा थोड़ी देर बाद में यह हो जाता है यह सांद्र नाइटरिक जो हमारे पास में होता है यह थोड़ी देर बाद में यह नारंगी रंग का हो जाता है है ना थोड़ी देर बाद थोड़ी देर बाद यह नारंगी भी हो जाता है ठीक है बेटा और फिर उसके बाद में क्या होता है कि थोड़ी तेरबाद में जब यह नारंगी हो जाता है तो इससे धुआ निकलता रहता है किजे ही मीन्स और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज राउनलोड करें डाउटने टाप यह वाच्साप कीजे अपने डाउट्स आच चार्सो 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 पर